जय हिंद दोस्तों, आपका अपना YouTube channel free knowledge 1998 में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बौद्ध धर्म से बहुत ही इंर्पोटेंट क्वेश्चन देने वाला हूं, जो कि परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी हो सकते हैं। आपके लिए मैं अभी इसका पार्ट वन लेकर आया हूं, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए पार्ट टू लेकर आऊँगा। सबसे पहले दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको कहना चाहूँगा, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दोस्तों बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आपको सही समय पर मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये रहा दोस्तों पहला क्वेश्चन, बुद्ध गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन देखने को मिला है बहुत बार एग्जाम में। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर सी, लुम्बिनी में। गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध का जन्म किस क्षत्रिय कुल में हुआ था? तो बुद्ध बुद्ध का जन्म शाक्य क्षत्रिय वंश में, शाक्य कुल में हुआ था। दोस्तों पहले आपको मैं ये बता दूं कि ये क्वेश्चन बहुत ही इंर्पोटेंट है, आप इनको ज़रूर देखें और इनको ज़रूर याद कर लें। इन इन्हीं इन्हीं क्वेश्चन में से आपको एग्ज़ाम में एक ना एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो तीसरा क्वेश्चन है, बुद्ध शब्द का क्या अर्थ है? अच्छा क्वेश्चन है, बुद्ध शब्द का क्या अर्थ है? तो बुद्ध शब्द का अर्थ एक ज्ञान, एक ज्ञान संपन्न व्यक्ति। तो इसका आंसर होगा नंबर बी, बुद्ध शब्द का अर्थ है एक ज्ञान एक व्यक्ति। चौथा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ये बहुत इंर्पोटेंट क्वेश्चन है, आप इसको देख लेना। इंर्पोटेंट तो वैसे पूरे ही क्वेश्चन है, बट मैं आपको जो बता रहा हूँ उनको प्लीज़ अच्छी तरह से याद कर लें। तो चौथा क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इसका आंसर होगा number A, Siddhartha. Next question है, गौतम बुद्ध को कौन सी जगह ज्ञान प्राप्त हुआ था? ये क्वेश्चन भी अच्छा है, गौतम बुद्ध को कौन सी जगह ज्ञान प्राप्त हुआ था? नंबर पाँचवें का आंसर होगा नंबर डी, बोध गया में। बोध गया में गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? सारनाथ में गौतम बुद्ध ने प्रवचन किए थे, वो प्रवचन क्या कहलाता है? ये क्वेश्चन बोल रहा है। तो दोस्तों उनका प्रवचन धर्मचक्र प्रवर्तन कहलाता है। तो इसका आंसर होगा नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है दोस्तों। गौतम बुद्ध की मृत्यु कुशीनगर में हुई थी। दोस्तों एक तो इनकी मृत्यु के ऊपर से क्वेश्चन बनता है और एक जन्म के ऊपर से क्वेश्चन बनता है। दोस्तों मृत्यु कुशीनगर में हुई थी और इनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था। ये दोनों क्वेश्चन आपको और इसके आंसर आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जातक किस धर्म का पवित्र ग्रंथ है? जो जातक ग्रंथ है दोस्तों वो किस धर्म का पवित्र ग्रंथ है? तो जातक बौद्धों का पवित्र ग्रंथ है। इसका आंसर होगा नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिपिटक किसका धर्म ग्रंथ है? तो दोस्तों इसमें भी पूछा है त्रिपिटक जो ग्रंथ है वो किसका धर्म ग्रंथ है? तो ये भी दोस्तों बौद्ध, ये भी दोस्तों बौद्धों का एक धर्म ग्रंथ है। तो आंसर होगा नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? मैंने आपको बताया दोस्तों बौद्ध धर्म में तीन त्रिपिटक होते हैं, जिसमें से ये क्वेश्चन बोल रहा है कि उनकी रचना कौन सी भाषा में की गई थी। तो इसका आंसर होगा नंबर दो दोस्तों नंबर डी, पाली भाषा में उनकी रचना की गई थी। इसका आंसर होगा number D, Pali. Next question है, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन सा था? तो दोस्तों गौतम बुद्ध ने अपने धर्म में दीक्षित किया था, वो अंतिम व्यक्ति कौन है, ये पूछ रहा क्वेश्चन। तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर बी, सुभद्र। आंसर होगा नंबर बी, सुभद्र गौतम बुद्ध द्वारा दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? ये भी इंर्पोटेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों किस दोनों दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर ए, बिंबिसार। बिंबिसार के शासनकाल में बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म के उपदेश दिए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंर्पोटेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको भी आप देखना। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? पहली महिला पूछा दोस्तों, तो पहली महिला थी महाप्रजापति गौतमी। इसका आंसर होगा नंबर डी, महाप्रजापति गौतमी बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है। यहाँ बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक पूछा है, तो इसका आंसर होगा नंबर एक, घोड़ा। घोड़ा बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? गौतम बुद्ध ने भिक्षुणी संघ की स्थापना की गई थी, कहाँ की गई थी? तो इसका आंसर होगा नंबर ए, गौतम बुद्ध ने भिक्षुणी संघ की स्थापना वैशाली में की थी, तो इसका आंसर होगा नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे एशिया की रोशनी कहा जाता है? दोस्तों ये आपके लिए मोस्ट इंर्पोटेंट क्वेश्चन है कि किसे एशिया की रोशनी कहा जाता है, तो एशिया की रोशनी गौतम बुद्ध को कहा जाता है। तो इसका आंसर होगा नंबर बी, गौतम बुद्ध को एशिया की रोशनी कहा जाता है। एग्जाम में ये क्वेश्चन देखा गया है कि एशिया की रोशनी किसे कहा जाता है, तो ऑप्शन में गौतम बुद्ध का ऑप्शन रहता है, तो आंसर होगा इसका नंबर बी, गौतम बुद्ध को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगीति सभा आयोजित की गई थी? सबसे पहले आपको मैं बता दूं दोस्तों, तीन बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी जिसमें आपको पता चलेगा। तो सबसे पहली बौद्ध संगीति दोस्तों राजगृह में हुई थी, तो इसका पहला आंसर होगा नंबर ए, पहली बौद्ध संगीति राजगृह में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? तो सॉरी दोस्तों, मैंने आपको बताया था तीन बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी, नहीं दोस्तों चार बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी। पहली राजगृह में हुई थी और दूसरी कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी जो कि कुंडलवन में की गई थी, कुंडलवन में आयोजित की गई थी चतुर्थ बौद्ध संगीति। तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? तो इसका आंसर होगा दोस्तों तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में आयोजित की गई थी। तीन बौद्ध संगीति हो गई दोस्तों, नंबर पहला राजगृह में, नंबर दूसरा कुंडलवन में कनिष्क शासनकाल में, और नंबर तीसरा पाटलिपुत्र में। ये तीनों को आपको याद रखना दोस्तों, ये एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों का पर विचार करें एवं चैत्य व विहार में क्या अंतर है चुनिए। तो ऑप्शन है, चैत्य पूजा स्थल होता है जबकि विहार निवास स्थान है, विहार पूजा स्थल होता है जबकि चैत्य भिक्षुओं का निवास स्थान है, चैत्य और विहार दोनों ही निवास स्थान के रूप में है, प्रयोग हो सकते हैं, दोनों में विशेषतः कोई अंतर नहीं है। तो इसका आंसर होगा दोस्तों चैत्य पूजा स्थल है और जबकि विहार निवास स्थल है, ये ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का गुरु कौन था? ये भी इंर्पोटेंट क्वेश्चन दोस्तों, इसको भी आप अपने माइंड में याद रखें। गौतम बुद्ध का गुरु कौन था? तो गौतम बुद्ध के गुरु थे अलार कलाम थे। इसका आंसर होगा नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोकाराम विहार कहाँ स्थित है? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, अशोकाराम विहार कहाँ स्थित है, इंर्पोटेंट क्वेश्चन में आता है ये क्वेश्चन। तो अशोकाराम विहार पाटलिपुत्र में स्थित है, तो इसका आंसर होगा number B Pataliputra. Next question है, वह आगतम बौद्ध संगीति जो बुद्ध के विभिन्न जन्मों की कथाओं के विषय में है क्या है? दोस्तों इसमें पूछा है कि बौद्ध संगीति जो बुद्ध के विभिन्न जन्मों और कथाओं के विषय में है वो क्या कहलाती हैं, वो क्या है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों जातक। जातक कथाएं बुद्ध सहित के बुद्ध के विभिन्न जन्मों की कथाएं दोस्तों, तो इसका आंसर होगा नंबर ए जातक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? मैंने आपको बताया दोस्तों बौद्ध धर्म में तीन रत्न हैं, त्रिरत्न है। तो क्वेश्चन बोल रहा है बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर बी, बुद्ध, धम्म और संघ। इसका आंसर होगा नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? ये भी बहुत इंर्पोटेंट क्वेश्चन है तो इसको आप याद करें। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? तो इसका आंसर होगा श्रावस्ती में, श्रावस्ती में दिए थे। इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर डी। तो दोस्तों ये लास्ट क्वेश्चन आपके लिए है, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो क्वेश्चन है दोस्तों, किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आशा करता हूँ दोस्तों आपकी मेरी वीडियो पसंद आई हो। इसका मैं सेकंड पार्ट ज़रूर लेकर आऊँगा। दोस्तों आपको ये, आपको यदि इस वीडियो की PDF चाहिए तो दोस्तों आपको मेरा telegram group ज्वाइन करना होगा, वहाँ पर आपको इसकी PDF मिल जाएगी। दोस्तों इसका सेकंड पार्ट जल्दी आने वाला है। आशा करता हूँ कि मेरी वीडियो पसंद आई हो दोस्तों आपको। और दोस्तों यदि कोई आंसर मुझसे मिसमैच हो जाता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं उसमें सुधार करूँगा। जय हिंद दोस्तों।